Guys, welcome to my YouTube channel smart study by Seema पर। और जो है आज हम बात करेंगे mala N tablet के बारे में। mala N जो टेबलेट होती है वो oral contraceptive pills होती है, जो कि कंबाइंड टाइप की होती है, जिसमें कि लिवोनॉर्जेस्ट्रॉल एंड एस्ट्राडियोल का कॉम्बिनेशन होता है। उसके साथ में यहाँ पे आयरन की भी टेबलेट होती है। इसका डोज की बात करें तो हम लिवोनॉर्जेस्ट्रॉल जो होता है zero point one five M G का होता है इसमें डोज, और जो एस्ट्राडियोल होता है zero point zero three M G होता है, और जो इसमें फेरस यानी आयरन जो होता है वो सिक्सटी एम जी का इसमें डोज होता है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फ्री सप्लाई होती है हेल्थ सेंटर पे। और इसमें जो है टोटल ट्वेंटी एट टेबलेट होती है, ठीक है। अभी दिखाते हैं इसमें, ये हो गया। इसमें टोटल ट्वेंटी एट टेबलेट होती हैं, जिसमें कि ट्वेंटी वन टेबलेट जो होता है हार्मोनल पिल्स होते हैं, मतलब जिसमें लीवोनॉर्जेस्ट्रॉल और एस्ट्राडियोल पड़ा होता है। और उसके बाद में जो सेवन टेबलेट होती है हमारी, वो आयरन की टेबलेट होती है। इसको कैसे यूज करना है, कब स्टार्ट करना है, इसमें लिखा हुआ होता है। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा है स्टार्ट, यहाँ से हमें स्टार्ट करना है और कब ख़त्म होगा हमारा ये लिखा है एंड, ठीक है। ऐसे यहाँ से स्टार्ट करना है, यहाँ पे ख़त्म करना है, टेबलेट ऐसे यूज करना है। उसके बाद में जो टेबलेट होती है हमें डेली लेना होता है। और इसको स्टार्ट हम कब करते हैं, एक से पाँच दिन के बीच में हम स्टार्ट कर देते हैं। अगर मेंसेस आते हैं तो उसके एक से पाँच दिन बाद, मतलब एक से पाँच दिन के बीच में हमें स्टार्ट कर देना होता है किसी भी दिन। और इसके फ़ायदे क्या हैं लेने के, जैसे कि जो मेंसेस साइकिल होते हैं उसको ये रेगुलर करेगा और टाइम पे आएगा, और जो पेन होता है उसको भी ये कम करेगा। और हम इसको कब लेंगे, जैसे कि अगर मेंसेस आया हुआ है तो एक से पाँच दिन के बीच में ले लेंगे। और अगर कोई लैक्टेटिंग वोमेन है, ब्रेस्ट फीड करा रही है जो, वो सिक्स मंथ के बाद में लेगी, लेना स्टार्ट करेगी, क्योंकि वो जो ब्रेस्ट फीडिंग का पैटर्न होता है मिल्क का, इजैकुलेशन का, उसमें डिस्टर्बेंस कर देता है, इसलिए हम लैक्टेशन वोमेन को नहीं देते हैं, सिक्स मंथ के बाद में देते हैं। और डिलीवरी के तीन वीक के बाद में स्टार्ट कर सकते हैं अगर वोमेन लैक्टेटिंग नहीं है तो। और अगर एबॉर्शन हुआ है किसी का तो वो एक मतलब पहले दिन से ले सकती है, सात दिन के बीच में। उसके बाद में इसका यूज़ जैसे कोई न्यू न्यू मैरिड कपल्स है वो ले सकते हैं।
और उसके बाद में एनीमिक फीमेल है, क्योंकि इसमें आयरन की भी टेबलेट होती है तो एनीमिक फीमेल जो है उसका यूज़ कर सकती है इस टेबलेट का। और किसी को ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है मेंसेस के टाइम में तो वो भी इसका यूज़ कर सकता है, क्योंकि ये ब्लीडिंग का भी अमाउंट जो है कम करता है ये टेबलेट। जैसे कि न्यूली मैरिड मतलब न्यू मैरिड जो कपल्स होते हैं उसमें कपल्स मीन्स जो उसमें फ़ीमेल है वो इसका यूज़ करेगी, ये ओनली फॉर फीमेल ये टेबलेट होता है। और उसके बाद में ये बिना डॉक्टर के एडवाइस के या बिना मतलब चेकअप की ये टेबलेट जो है नहीं लेनी होती है। और कुछ कंडीशन होती है जिसमें हम टेबलेट नहीं ले सकते, जैसे कि कोई मतलब सीरियस प्रॉब्लम हो, सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम हो, उसमें हम इस टेबलेट को अवॉइड करेंगे। और जैसे कि लीवर सिरोसिस की कंडीशन हो और हाइपरटेंशन बीपी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ी रहती है, जैसे वन फोर्टी बाई नाइन्टी से हमेशा ज़्यादा ही रहती है, तो इस टेबलेट को नहीं लेना होता है। और डीबीटी डीप वेन थ्रोम्बोसिस जो प्रॉब्लम होती है उसमें भी इस टेबलेट को अवॉइड करना है। जॉन्डिस हो गया और स्ट्रोक हो गया, इन जैसी कंडीशन में इस टेबलेट को नहीं लेना होता है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे कि मेंसेस ब्लड जो है कम देखने को मिलेगा, लेकिन जो मेंसेस होते हैं वो रेगुलर आएंगे, बट ओवुलेशन नहीं होता है अगर ये कोई टेबलेट लेता है, मतलब प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव नहीं होगी अगर इस टेबलेट का कोई भी फीमेल यूज़ करती है तो। और और जैसे साइड इफ़ेक्ट है, हेडेक हो गया, ब्रेस्ट हैवीनेस हो जाता है और मूड चेंजेस देखने को मिलते हैं, मूड स्विंग होगा और नोजिया पेशेंट को फील हो सकता है। सो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। और ये अगर टेबलेट की बात जो है, अगर कोई एक टेबलेट मिस कर देता है तो दूसरे दिन दो टेबलेट लेना होता है और ये टेबलेट मिस नहीं करनी होती है, ध्यान करके इसको डेली बेसिस पे लेना होता है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।